अगर आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल इबलिग एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें नहीं तो हमारी क्लासे के नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुँच पाएंगे और इस नोटिफिकेशन के थूँ इस चैनल के थूँ इसको अब जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं फिर से वो सारी चीज़े बता देता हूं कि कैसे आप हमारे इस नोट्स को इस को एक्सेस करेंगे आप गूबल के चाहिए iblib.com को सर्च करिए आपके सामने लिंक ओपन हो जाएगा जैसे ही आप उसको क्लिक करेंगे वे वहां पे आपको login और user id मिल जाएगी आपको password मिल जाएगा उसके दुरू आप इसके website में जाके आप सारी चीज़े चेक कर सकते हैं जैसे ही आप वहां पे free sign up करेंगे आपके सामने इस तरह का home page open हो जाएगा जिसमें आपको right side पर जाना है right side पर second option आपके लिए है यहां से आप अपने classes और अपने subjects को choose कर सकते हैं जैसे कि मैंने क्लिक किया मैं जैसे कि मैंने क्लिक किया तो यहां पर क्या आगया select tier और select subject आप किस class के students हैं जैसे कि अभी आप 9th class के students हैं तो आप select year को जाके अपना class choose करिए any class night और physics के अलावा यहां पर और सब्जेक्स ने हैं जैसे कि biology, chemistry, maths, English, commerce आप other subjects या other students जो भी होंगे आपके जानने वाले उनको भी आप यह बता सकते हैं कि यहां पर other subjects भी हैं तो अगर आपको subject choose करना है तो आप select subject को जाएगे आपके सामें different different subjects आ जाएगे जैसे कि अभी physics की class चलने वाली है तो मैं physics पे click करूँगा और इस तरीक्ते से physics का पूरा topic class 9 का आपके सामने आ जाएगा अब जैसे कि इसका फायदा के accident जैसे कि आप book खोलते हो तो book में first page पे क्या लिखा होता है series, series number या series name, topics name लिखे होते है वैसे हैं यहाँ पर भी आपके class 9 की जितने भी topics होने वो एक series में एक serial wise आपको मिल जाएगे अब इसका और benefit क्या है students, इसका और benefit यह है कि जैसे आप मालो कहीं driver कर रहे हो या फिर कहीं friend के घर पर हो, या मालो कुछ दिन के लिए related के घर चले गए हो, तो आपको याद आता ह है कि अचानत से कि मेरा तो एक अफते बाद या तीन दीन बाद paper होने वाला है या कोई test होने वाला है, तो आप तुरंग उससे में अब ऐसा तो होता नहीं है कि हम हर जगा अपनी book carry कर सकें, तो इसलिए आप इस website के तुरू तुरंट login करते हो और आप उस चीज को उस content को तुरंट revise कर सकते हो पढ़ सकते हो और questions की practice कर सकते हो एंड जैसा कि अब आप class 9 में हो तो after 3 years आप 12 में पहुंचोगे जैन उसके बाद फिर आप अपने carrier के तरफ बढ़ोगे तो जब आप carrier बनानी जाओगे तो वहां पर आपको कोई नहीं कोई competition देना पड़ेगा तो इस student यह थी हमारे platform की बाद अब जैसा कि आज decide हो चुका है था कि आज मैं class 9 का topic list count और vernier caliper और screw gauge पढ़ाऊंगा student यह जो topic है list count, vernier caliper और screw gauge यह थोड़ा से lengthy topic है थोड़ा से conceptual topic है और numerical topic है क्योंकि इसमें थोड़ा से numbers वगरा या थोड़ा से concept पे ज्यादा यूज़ होगा तो यह मैं आपको यहां मैं आपको आज पूरा खतम करने की कोशिश करूंगा लेकिन अगर कुछ रह जाता है वो मैं next class में आपको खतर करूंगे या next class में आपको पढ़ा लूँगा तो students start करते हैं बिना किसी देरी के आप यह 9 अपर टॉपिक पूल गया है मुझे जाना है लिस्ट कॉण और वर्नेर कलिपर्स के मैंने लिस्ट कॉण और वर्नेर कलिपर्स पे क्लिक किया यह आपको content open हो गया तो चली start करते हैं students अभी तक हमने इन पिछले classes में क्या पढ़ का ऐसे रेप्रजट करते हैं जो उसको मिजट करने के दुसरी कॉएनिटी ऑसको यूनिट है and यूनिट के टाइप्स पढ़े खिर हमने पढ़े थो अगर मैं थिफ आ दिक कर hello कि हमने क्या पढ़ा तो हमने पढ़ााथ अध्र फिजिकल कॉनिटी को हम कैसे रिप्रेजन करते हैं कैसे लिखते हैं अगर X कोई अगर नुमेरिकल वैलू और यू क्या है आपका यूनिट तो यह तो होगी नुमेरिकल वैलू और यूनिट लिखने के लिए हैं । ययानि हम फिजिकल कुवनिटि को करते हैं और मिजर करने के लिए हम अलब- Greा कि कर दिखा करते हैं अब कुछ बस्द bourgeois के अग्सें इग्जांपल लिखे दिखांगा इससे आपको समद्र ने आएगा अख्या कीुरह कि ज przyszतर को इस यहां भी मैंने की यूणिट और यहां भी मैंने लिखी डिवाइस सबसे पहला लेंग दूसरा मास तीसरा ताइम एंड पूर तरेंट ऐसे दोहाँ सारी फिस्कल कॉनिटी है पर यह जो मैंने लिया है यह आप इसे फैमिलियर हो लेंग की जो यूनित होती है मतलब जो इसको मिज़र करने के यूज करते हैं मीटर करते हैं और इसके लिए जो हम डिवाइस करते हैं मिज़र करने के लिए वह होता है मीटर स्केल मीटर स्केल या रूल बोलते हैं इसको मास को मिज़र करते हैं किलोग्राम में और इसके लिए जो डिवाज होता है अपको बैलेंस को वी एलए schizophrenia जुख है यह अपकर तरह ala तो यह आपने कुछ फिसकल कॉनिटी जिनको जिनके लिए मैंने अलग लग दिवाइस दिखिए अब यहां पर बात किसी की हो रही है बात हो रही है कि हम एक तरीकरी से बात कर रहे हैं जरेंगे सक पूरं के कि इहां को यहां पर निस्ट कॉंट निकालते हैं यह जानना बहुत जरूरी है सुडेंट लिस्ट काउंट क्या होता है लिस्ट काउंट यहाँ पर मैं आपको एक स्केल की घुरू बनापे दिखाऊंगा लिस्ट काउंट क्या होता है अब यहां पर देखे हो कि यह स्केल है यहां पर जो नंबर्स दिखे हुए है यह एक्टव में होते हैं स्केल ठीके कि इसमें हम क्योंति को या किसी पाह्शन कर रहे है जी को नंबर में Sum bravery कर रहे हैं या है और चोटी चोटे लाइंस देख रहे हो इसको बोलते हैं डिवीजन जैसे कि आडिनरी आप हम लोग क्या यूज करते हैं स्केल यूज करते हैं और वो उसका ग्रैजुएट स्केल होता है वो सेंटीमिटर में होता है सेंटीमिटर में और एक ट्रफ लिखा होका मिलीमिटर यानि म 15 सेंटीमिटर का भी हम स्केल यूज करते हैं अब यहां पर चोटी चोटी लाइंस देख रहे हो इसको बोलते हैं डिवीजन और डिवीजन की जो वैलू होती है उसी को हम बोलते हैं लिस्ट काउंट मेंस क्याइब काउंट इस्ट काउंट निकालने हैं तो कैसे निकालने में इसको देखते हैं अब यहां पर देख रहे हो कि जैसे इसका स्कार्टिंग जीरो से और सीरो से वन वन से टू टू से थी मतलब जीरो से वन वन से टू अगर आप इस सब की बीच का डिफ्रेंश देखो तो यहां पर आपको वन सेंटीमिटर का मिलेगा हुआ मतलब दो एक से लोगे संटीमिटर मिलिवीटर या इस ब्लोगे तो वह आपको यहां पे मिलेगा तो यसे यह वन से टिफिश में तो यहां कि इसके लिए जैंट दिघ्र और करनी है वो प्यासे कल्कुलेट करेंगे, वो हम कल्कुलेट करेंगे यहाँ पर, देखो, हमने लिखा यहाँ पर, 10 division is equal to 1 cm, यहीं शोर हो रहा है, 10 division is equal to 1 cm, तो 1 division is equal to कितना हो जाए दो? 1 by 10 cm, इसी को हम और क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं, 0.1 cm, या फिर, इसी को हम लिख सकते हैं, 1 mm, ठीकर? तो यह आपका क्या हो गया? means count, इस meter rule का, इस meter scale का, ऐसे ही अगर आपको कोई दूसरी device दे दे, जैसे बालो, आपको दे दे, एक stop watch, stop watch दे दे और इसका जो graduate scale है, 0 से start को 0, 5, 10, 15, and 20, और उसी तरीके से, अगर मैं division बनाऊ तो, एक, दो, तीन, चार, पार, छह, साथ, आठ, नो, तस, फिर, एक, तो, तीन, चार, पार, छह, साथ, आठ, नो, पस, योगा 5, योगा 10, तो यहां पर आप देख रहे हों कि, जो 0 से 5, 5, 5 से 10, 10 से 15, and 15 से 15, मतलब सारे के सारे जो graduate scale है, उनके बीच में 55 का difference है, और, दो numbers के बीच में जो divisions हैं, वो है 10, यहां पर हम लिख सकते हैं, और यह जो stop watch है, इसको जो हम निजर कर रहे हैं, वो सेकेंड में निजर कर रहे हैं, सेकेंड, सेकेंड में, यहां पर हम क्या लिखेंगे, यहां पर हम लिखेंगे, तो इस तरीके से आप stop watch क्या निकाल लिए, बतलब आप इसकी list count निकाल लिए, तो student यहां तो हमें यह समझ में है कि list count क्या होती है, list count इसी भी device की smallest division की value होती है, ठीक है, अब मैं आपको बताओ ना कि क्यों हम meter rule के जगा पर burner calipers या screwball जैसे device की boost करते हैं, देखो, अभी मैंने आपको क्या बताया, अभी मैंने आपको बताया कि, जो meter rule है, जो meter rule हम लोग normally use करते हैं, cm, 15 और 30 cm वाली, उसका जो least count आया, least count, वो आया आपका 0.1 cm, 0.1 cm, अभी मैं आपको त्वाँचा डैग्नाम के थोर समिखाता हूं, जैसे मालनों, यह fixed end हो गया, ठीक है, इसका यह fixed end हो गया, यह zero को remote कर रहा है, ठीक है, अब मैं एक रॉड लेता हूं, यहांसे एक रॉड बनाता हूं, यहांसे एक रॉड बनाता हूं, इसको मुझे विज़र करना है, अब अभ्ध्यान दो, यह जो line है, यह वाली, यह जो इसकी length है, यह लगवख one point two, वगर यह point two है तो यह one point two denote कर रहा है, और यह थोड़ा सा skip beyond है, ऐसे, मतलब one point two के बाद जो यह वाली length है, यह वाली, ठीक है? करें, आप देखना हो, यह जो यह जो यह वाला, इस तंसे यह वाला, one point two हो हो गया, वान पॉइंट शोग हो गया और यह जो इतो में लेक्ट इसको आप मेज़र कर सकते हैं रिज्ट के से लेकिन अगर आपको डेसिबल के सेगेंड प्लेस तक निकालना पड़े तो वह एकुरेट वैलू नहीं देगा तो इसी एकुरेसी को मिजर करने के लिए हम वर्नियर कलिपर्स या स्कूरूड जैसे डिवाइस का यूज करते हैं बेस्ट इसके बाहर करेंगे और फ्रस आपको यहां को जो इसको पढ़ को दिखा दे रहा हूं यह समें रिखा गुए है कि इसके बाद आगे देख लिखा हुआ है कि इसके बाद आगे देख लिखा हुआ है कि इसके बाते बता दिया है कैसे हम इतर से खूर्पल गालेंगे और इसके थुरू मैंने एक दूसर एक्जामपल देख लिया था ठीक है और यहीं बताया कि क्यों हम मेटर रूल के जगहां बर्ब्मेर करिफर या स्कृष्पार उसकरेंगे क्यों तो कि मीटर उनका कि जो आपक एकुरेसि बाना ही देस्य में देसिम οिघ्यस करता है जो इस लिए एद अब देसिह करते हैं तो उसका प्रिंसिपल क्या है यह किस प्रिंस्पड से हैं हमारा इंजर कर यह वे स्बस SALTWA ya जा यह रहती है Combat मैं आपको यहां पर पताऊंगाientes सब्सक्राइब देजिए और दोसरा देजिए वर्नियर स्केल पहला में इसकेल और दूसरा देजिए बनियर स्केल कि वर्नियर स्केल होती है बतलर इसको हम मूव करा सकते हैं यह होती है मूवेबल अब आगे देखूं अब मैं आपको में स्केल और वर्नियर स्केल बना करेता तो जीलो अब कर दो कर दो कर दो कर दो यह जो बना है यह में स्केल में स्केल अब बनेगा वर्नियर स्केल जो कि मूवेबल होता है वो नीचे बनेगा ऐसे यह आपका वर्नियर स्केल कर दो कर दो कि वर्नियर स्केल आपको मूव कर सकता है मूव करने का मतलब आप इसको ऐसे आगे पीछे मूव करा सकते हो तिक मैं यहां से लाइन कर आप देखाम है अगर दिक तो इतनी मेन स्केल की लेंग और इतनी वर्वियर स्केल की लेंग क्या है इक्वल तो यहां पे हम कैसे वर्वियर स्केल का लिस्ट काउंट निकालेंगी यह देखो आप अगर मैं आपको तुछा गिन के बताऊं जैसे अगर मैं आपको गिन के बताऊं तो देखो एक, दो, तीन, चार, पांट, छह, साथ, आठ, नौ मतला मेन स्केल के नो डिविजन, नाइन, एमस्ट, एक्वल है, तो मेन स्केल के नो डिविजन, वर्वियर स्केल के कितने डिविजन के बराबर है, मैं काउंट करता हूं, एक, दो, तीन, चार, पांट, चैस, साथ, आठ, नौ, दस, तेन डिविजन के बराबर है, यानि, टेन, वी, एस, टी, इस, इक्वल तो, नाइन, मेन, स्केल डिविजन, तो यहां पे अगर मैं, वन डिविजन के बारू निकाल हूं, मतलब वन वी, एस, डी, के बारू निकाल तो, मुझे क्या करना होकर, इसको टेन से डिवाइड करना होगा, तो यह आपका आजाय का, 0.9 MSK, और माँनो कि यह मिलिमिटर में, मैंने जोसका, ग्रेजुएक स्केल लिया है, वो, मिलिमिटर में लिया है, तो यहां पर क्या आगया, 0.9 मिलिमिटर, यानि यहां पे 1 BSD क वावे, 0.9 मिलिमिटर, और सेंटी मिलिमिटर में अगरमें, इसको निकालोंगा, कितना आजाएगा, 0.09 सेंटी मिलिमिटर, तो आप देख रहों कि यह डेसिमल के 2 वावाव तक इसकी वाव निकली, यहसका मतलब, वर्णियर स्केल हमें, डेसिमल के 2 वावाव तक यह स्काइर स्काइर इस लेकर बदाए कैसे क्या किया था अब सबसे को और फोर्मेड और इसको अच्छछ से बदाता हूं कि कैसे हम इसको आपको तो निकालेंगे ऑच उक्तमाइ लिखे होएं हैं कैसे वहां पर तो उसका derivation हुआ है अब मैं इसको फ़रसा आगे मढ़ता हूं तो से फ़रे मैं इसको remove कर रहा हूं हाँ आपको जो values मैं यहां पर निकाल के दिखान रहा हूं उसको आपको याद कर लेना या फिर उसको आप याद कर लेना क्योंकि वह values question में भी use होंगी जैसे कि अभी मैंने आपको यह value मता ही ठीक है और मैंने आपको मीटर रोल की value बता है कि उसका list count कितना होता है उसका list count होता है point one centimeter मिली मेटर ओके या फिर बन मिली मेटर फुरसा मैं इसको आपको content में दिखा देता हूं प्यासे आप देको लिखा भी हुआ कि सारी चीज़े आपको आप दिख रही होंगी कि यह दिखा हुआ कि one smallest division is one millimeter or 0.1 centimeter does a meter rule can be used to measure the length correct only up to one millimeter one decimal place of centimeter it cannot measure the length with still more accuracy decimal के one place तक जैसा कि मैंने बता है कि decimal के one place तक हम इसको और accurate नहीं measure कर सकते हैं इसके बाद हम किसी place के लिए और accurate नहीं measure कर सकते हैं इसलिए हम क्या use करते हैं हम use करते हैं भा हें मिरीय को ठीख के टोटेखें पर के sowघार क्रावार क्रेकरिक क्या प्रिंपार ऐनीर इस मोच अब मैं आपको यह लिखा है हँआ आप चीटें क्योंतों आप श不多 एक को श doubts कर्किह करके बताता हूं क्याकर आप मैं आपको इस को proven अधिन खाओ, पहले तो लिस्ट कॉंट देख लोगा सिर्ट के लेगा ? लिस्ट कॉंट of Vermeer Scale लिस्ट कॉंट of Vermeer Scale हमें अभी हमने जब इसको मेड़ा रोल की तो मैंने बता है तो मैंने बता है कि mainstream scale की 9 division, Vermeer Scale की 10 division के बराबर दी बचलब and division of vernier scale is equal to n-1 division of main scale, ठीकर, अब यहां पे मान लो, चैनल को यहां पे, यहां पे मान लो, की यहां पे मान लो कि, जो वन, यहां पे मान लो, की जो 1msd की जो value है, warning, बचली है, जो वैकर, यहां पे क्या रिखंगा? 1 1 Main Scale Division is equal to X. ठीके? 1 Main Scale Division is equal to X. आध माल लू की 1 VSD की बाईब क्या है? Y. ठीके? और मैंने लिए आपको बताया की जो N Division होगा यहां पर अगर मुझे टोटल लेंथ से मैं तो अगर निकाल नहीं होगी तो मैं क्या करूंगा मैं यहां पर ऐसे आसे लिखो में देखो यह एंड वी एसटी इस एक्वल तो एंड माइनस यह आपका एंड माइनस में स्केल डिवीजन है एक डिवीजन एक डिवीजन आपका एक्स को डिनोट कर रहा है तो एंड माइनस वन कितना हो जाएगा यहां पर मैं आपको निक्के निका रहा हूं एंड माइनस वन एक्स हो जाएगा आपका ठीक है उसी थारीके से अगर वीस्टी निकालना होगा तो कैसे निकालेंगे हम लोग यहां पर देखने लूग वीस्टी यह एंड और तिकने वीस्टी है यह यह यानि क्या हो जाएगा आपका वन वर्लियर इसके डिवीजन इस अब यहां पर हमें क्या करना है हमें यहां पर का यहां और लिस्ट काउंट निकालनी है अगर्मियर के लिश्ट कॉंट हम कैसे निकालेते लिश्ट काउंट पहले मैंने आपको बताया देख़िए जो मिटर ने इसका दूंट है इसका मैंने उसका क्या बोलते हैं इसका कह्षिगा आगया कॉईंट बन आगया अब इस चांट नो तो आपको में में स्केल में से इस चांट मेंस आपको वन पर इसकेल डिविजन में से आपको वन बर्नियुल डिविजन को माइनस करना पढ़ेगा स्केल इस इपल तो वान एमस्टी माइनस वन पी अस्टी वोगी यहां पे दो पॉइंट वन सेंटिमेटर का बता रहा है मिटर इस मिटर रूल का इस निस्ट का और पार रहा है स्केल रिवोजन की वैलों 0.09 सेंटिमेटर आगर हमें कमबाइट लिस्ट काउंट कालना है कि आपको में इस चिलो वर्ने होता है तो निकालने के लिए हम एमस्टी में से वीज़्टी को मैनस कर देंगे घृएंगे तो यहां पर जैसे वीज़्टी निकलि गई है और हमें प यहां पर आपका 1 Nsd हमने X मानी हुई है और 1 Nsd आपके क्या निक्नी हुई है माइनस करेंगे ठीक है माइनस N-1 X upon क्या N क्या है आपका नंबर ऑफ डिविजन इंवर्गेर सकेल सॉल्व करिए देश्टुट आपको बिताते हैं Nx- Nx X plus X upon n तो आपका ये कड़ गया ठीक है यह आपका कड़ गया तो आपकी बैणों क्या अगए X Y N यानि आपका बर्निर स्केल का लिस्ट गांट निकला X Y N इसका मतलब इसका मतलब स्प्रेंट इसका मतलब की X आपके रिडोड कर रहा है नंबर उफ डिविजन इन वर्नियर स्केल इस इसे निए आपको फुर्ण से यहां पर इसी चीज को अपने कंटेंट इन भी दिखा लेका हूं देखिए आप यहां पर वैटि ठीक हुई है जैसा कि मैंने बताए के एंड माइनस वन डी इसन कि अग्वाइन माइनस वन डिविजन मैंने बताया कि नाइन डिविजन आपका में इसकेल है और तेंद आपका बर्नियर स्केल है आपको मैंने इसकान का फॉर्मला डिर्विजन डिविजन निकाल सकते हैं तो प्यूंद यहां को मिल जाएंगी अब बने और अपको इसकान का फॉर्मला डिराइज परते लिविजन करें डिविजन आपके अप श्कॉंद आपको गया तो इस तरीके से आप बर्नियर स्केल का रिस्ट काउंट निकाल दिया हुआ है यहां पे आप देख सकते हो कि दिखा हुआ है कि क्या रिखा हुआ है क्या रिखा हुआ है कि में स्केल दिविजन या ग्राज़िए टूरीट अपन मिली मिली मेटर और बर्नियर स्केल और विस्ट आप इसे एकट इकल अब दो लेंख आप दिविजन और में स्केल ठीक है अब यहां पे जो में इसिए टो आपको रिदिंग ओंड ना ओंग है वन कि वुल्ट मिली मिली में लुम लिए मिला को जो मुंद और अबूल सेंटीमेटर और तो टो टोटल आपको डिविजन दिया है वर्नियर्स केल का सब्सें सब्सक्राइब यहां और यहां पे टो से हैं मतलब जो इसका रिसकांट आए आपको इतना आप ठीटना अगया पॉ मार्किंग है इसका मतलब कि 0-10 तक यहां पर डिगाइड किया गया है आप समझे रहे हैं तो इस प्रेंट यह था आपका क्या यह था आपका लिस्ट कॉंट आफ वर्ड मेर स्केल ठीक है इसका दूसर एक्जांपल भी इसको आप देख लेना आप बात करते हैं कैसे काशन अब करेंगे हैं हैं मतलता मतलब काशनों मुझे किसी इसको यह रिट करना होगा तो कैसे इसको आपका इंग्ज testim बैल्व ओगी कि इंग्ज एक्सेइफ्ट वांव होता हैं में डेडिग ला में इस्केल रीडिंग में स्केल रीडिंग लेख़ें प्लस वर्णियर इस्केल रीडिंग हम में स्किल लीडिंग निकालेंगे और वर्णियर स्किल लीडिंग निकालेंगे अब बात आती है वर्णियर स्किल लीडिंग कैसे निकालेंगे वह देखो आप ऐसे मालों इस फिगर में देखो ठीक है इस फिगर में आप देखो को पहलो है कि अगर आपको किसी भी ऑकल जो मिज़ग करना होगा तो आपको वहां पर वर्णिय्ट स्केल को भी मिस्टाउन निकालना होगा जैसे मौनलों के इसका अधिकाल निकाला क्या कि इसका निकाला इसका मुने लिस्ट कॉंट निकाला वाई 0.01 सेंटीमिटर ठीक है MSD मैंसे मैंने VST को मैरस कर गया तब 0.01 सेंटीमिटर इसका लिस्ट कॉंट आ गया और आप देख रोगी जो रॉड है रॉड यह रॉड जो है वो में सेंटीमिटर की बाद जो सब्सक्राइक अलिए 1.2 सेंटीमिटर मेंveda मेंसे के बिए वर्णियर सेंटीमिटर भी है अभुल आधा निकालना को है Raven की रीडिंग को कैसे निकालेंगे लेके चले जो बन्द पर थे टुम और वर्णियर स्केल की डियुच को देखो जो डिविजन से उसके राघ्ड हो जाए उसके लौ इव्तिम स्टेट हो जाए से कर देना करना के 10 के सने और कर रहा है उसको आधा क्या पुसक्ते नहीं इस Déjà क्रें उसके बाद एक護 volontar जैक जो इस से मेच कर रहा है तो मड़ तो मतल और की ऑपको इतना होगा ऋगने इस पिसटuzा एक लिए वर्मिय। scale reading for burnier scale reading यहां पे क्या हो जाएगा 0.01 cm अपका list count or multiply by pH division of the burnier scale pH division of the burnier scale which is coincide with the division of main scale और यहां पे pH division क्या है आपका यह आपका pH division है pH division क्यों क्योंकि यह जो 5 है 5 का जो division है वो में scale division से exact match कर रहा है इसी लिए हम क्या रिखेंगे इसी लिए हम यहां पर रिखेंगे 25 कि इतना हो जाएगा पॉइंट यह हो जाएगा आपका 0.05 cm अब हम आपको इत्दम में इत्दम एक्जेक्ट रीडिंग लिखके बताते हैं कि कैसे पाइज एक्जेक्ट रिडिंग रिखेंगे तो इक्जेक्ट रिदिंग यह पर रिइध रिडिंगि आपकी आई टी तरेck्ट रिडिंग आति टी अउई यह यह मैंने में में मीच इतनी है 1.你या सेंटीमेटर और बढ़ने रिदे करोगे तो आपका आजाएगा इसको आपका आजाएगा पूरा पूरे रोड का लेंथ और विच पॉइंट टू प्लेस तर आपको इसकी एकुरेट लेंथ में जाएगी तो इस तरीके से करते हैं अब बात करते हैं यह तो होगे वर्नेर की बात ठीग है अब देखिए यह बात पर आपको आगे लिखी भी है आपको कंटेंट में मिल जाहेगी कैसे आप यहां पे वर्निय रीडिंग निकालोगे तो लिखी हुई है और फिर जो मैंने एक्स्ट्रा लेंथ मदाये थ बीजिजन मंठिक लेविश्ट कांट इस फॉर्मॉले से दूस आप क्या निकाल दोगे एक रिद्ग कर दोगे तो आपको में लेंध डेटी सेल के एकुरेसी केसाथ अब आपको आता है डिवाइस अब आपका आगया डिवाइस वर्णियर कलिपर्स क्योंकि आप देख लो यहां पे इसका पिगार है यहां पे वर्णियर कलिपर्स कुछ ऐसा दिखता है छुआ है इसके ऐसा हिए और के देख रहए जायकों होगे और यह सेले ये कहांती लोगई अचरेज लोड़ में है एक यह इफकि में एक ब्रेजल के लोगी एक अब के लोगे और पर IMC कांप तुछी लरॉज मिधे को बैलो ऑप व्रेंस में इस तुटल नमबर तो जैसर मैंने आपको वर्नियर स्केल में बताया था मैंसे पूरा ये बना हुआ है पूरा लिखा हुआ है आप वो सारी चीजे मिल दाएंगे बस आपको फुरा सा ज़रूरत की सिस्की होती है कोई समझाने वाला ऐसे टॉपिक में अकसर आपके जब आप इस चीज को एक दो बार और और परोड़ों के तो बुद्म क्लियर हो जाए और बहुत प्रियाट टॉपिक है आपको फिर सी 11 में मिलेगा है आपको थोड़ा सा होता क्या है होता यह है थोड़ा सा एरर वगरे भी आते हैं क्योंकि एरर वो तो सभाविक है वो नेचरल ही है इंसान से गलत्री गोड़ाती है तो जैसे मानों कि यह वर्णियाप कैलिपर है टिक है यह वर्णियाप कैलिपर है मानगों ऐसे यह इसका दूसरा जॉप हो गया टिक है हम इन इक बीच में जो किसी ऑप्जेट को stick करते हैं और किसी अबीच को इन दो जॉ जाओगे। एक दम पास देके जाओगे दिचाना हुए एक दम पास देके जाओगे तो क्या होगा अब यह को अगर यह में जोना स्केल Almost The Dare कर साइट कर गया था दोनों जौश को पास लेकर जाओ तो मेन स्केल का 0 और वर्णियर स्केल का 0 अगर दोनों पास एकड़ मज़ए तो इसका मतलब कि यहां पर कुई सी तरह का एररण नहीं है मतलब यह zero error को शोगर ना है आप जोज को कम चिपका दिये तो जो बर्मी स्किन के जीरो आया वह में स्किल की जीरो के राइट प्राइट में आ गया ठीक है और यह कौन सह आपका यह है आपका जीरो भॉसेर्टिव यह आपका जीरो ओजिटीव एरघेंग अद्धिंट आप जैसे कि मैंने कहा तो A students आपको यह जीरो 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 फौजिटिव एरर अब इसके लिए क्या करना होगा मैं ते यहां पर दिखा दे रहा हूं कि तैनि आपको यह बूंज रोला कि क्या करना हो है यहां पर देखो यह जी जीरो है यह में कि और दिए उसके राइट साइड क्या कर रहा है इसको पैसे घरो घरीड करने क्रिए आपको बस जैसे आप जो पर टॉट जो जो डिवेज्ट गर्मियर स्केल और मेरी स्केल कर जाएगा उसको उसको आप लिख लो रहे से कि यहां पर कॉंप से डिविजन क्या कर रहा है तो सिक्स लिख के उसको लिस्ट को से क्या करती है मुल्टिप्राइब कर देना और सिर्व रिडिंग क्या लिखोगे इसी भी ऑब्जेक्ट की लिं प्लस बढ़ियर स्केल माइनस जीरो एरर ठीक है विट्ट साइन विट्ट साइन यानि आप क्या करना माजरस्का आ गया क्या पॉइंट लाइनस करदे तो आपकों मिल जाएगा आपको पर अविट्ट चैनल जाएते तिडि़ ज्स वैसे ही stiff competitive आप आपको जाने होगा इसको कैसे करो गया इसको करने के लिए जैसे की मैंने बताय था आपको कि यहां पर यहां पर पहले क्या करना आप यहां पर लैलो कर साथ कि कौन्सा दिवीजन में स्केल्स कर रहा है कर रहा है क्या करना आप आप 10 में से 6 माइनस कर देना माइनस का सब्सक्राइब कर देना ठीक है जो भी आपकी वैलू आएगी इसको में स्क्रू बोच वाकिया में बहुत लेंदी चैटर है और इस तरीके से अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इसको प्लीज लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें थैंक्यों